नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम हिंदी साहित्य के इतिहास को पूरा पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले कुछ वीडियोस में हम हिंदी साहित्य के आदिकाल को, भक्ति काल को, रीति काल को और भारतेंदु युग और द्विवेदी युग के लगभग सभी important question और सभी महत्वपूर्ण विषय हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे छायावादी युग। छायावादी युग से संबंधित सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, कोई भी पॉइंट स्किप मत कीजिएगा। देखिए, जो छायावादी युग है वो 1918 ईस्वी से 1936 ईस्वी तक का समय है। इसे शुक्ल युग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? शुक्ल युग। छायावादी युग का जन्म क्यों हुआ था? छायावादी युग का जो जन्म हुआ था वो द्विवेदी युगीन कविता की प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ था, क्योंकि द्विवेदी युगीन जो कविता थी वह विषयनिष्ठ, वर्णन प्रधान और स्थूल थी, जबकि छायावादी कविता कैसी थी? व्यक्तिनिष्ठ, कल्पना प्रधान एवं सूक्ष्म। मुकुटधर पांडे ने श्री शारदा पत्रिका में प्रकाशित अपने एक निबंध में सर्वप्रथम छायावाद शब्द का प्रयोग किया। यह इसलिए बताया क्योंकि कई बार पूछा जाता है कि छायावाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो आपका उत्तर होगा मुकुटधर पांडे ने। कहाँ किया था? श्री शारदा पत्रिका में अपने एक निबंध में। छायावाद ने हिंदी में खड़ी बोली कविता को पूर्णतः प्रतिष्ठित कर दिया। याद रखिए, खड़ी बोली कविता को पूर्णतः प्रतिष्ठित किसने किया? छायावाद ने। खड़ी बोली का आरंभ कब हुआ था? द्विवेदी युग में कविता के रचना करने में, और प्रतिष्ठित हुई ये छायावाद में पूर्णतः। ब्रज भाषा हिंदी को काव्य से बाहर कर दिया था छायावादी युग ने। दोस्तों, वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, और साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। देखिए, छायावाद को साहित्यिक खड़ी बोली का स्वर्णयुग कहा गया है। क्या कहा गया है? साहित्यिक खड़ी बोली का स्वर्णयुग कहा गया है। हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग किसे कहा गया? भक्ति काल को। छायावाद के अर्थ को लेकर विद्वानों में मतभेद हैं। देखिए, महादेवी वर्मा क्या कहती हैं? कहती हैं कि छायावाद तत्वतः प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत है। क्या है? प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत है। उसका मूल दर्शन सर्वात्मवाद है। नगेंद्र कहते हैं कि छायावाद स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह है। डॉक्टर राम कुमार वर्मा का मानना है कि परमात्मा की छाया आत्मा में और आत्मा की छाया परमात्मा में पड़ने लगी, तभी छायावाद की सृष्टि होती है। अब पढ़ते हैं छायावादी काव्य की विशेषताएं।
क्या क्या हैं? व्यक्तिवाद की प्रधानता है इसमें, आत्माभिव्यंजना है, सौंदर्य चित्रण है, श्रृंगार निरूपण है, स्वच्छंदतावाद है, रहस्यवाद है, नारी प्रेम है, दुख एवं वेदना की विवृत्ति है, राष्ट्र प्रेम की भावना भी है इसमें, प्रकृति का चित्रण भी इसमें है, चित्रात्मक एवं लाक्षणिक भाषा का प्रयोग छायावादी काव्य में हुआ है। प्रतीकात्मकता भी खूब भरी पड़ी है छायावादी काव्य में। मुक्तक छंदों का प्रयोग किया गया है। अब पढ़ते हैं छायावाद के प्रमुख कवि कौन-कौन से हैं। देखिए, जो हमारा छायावाद है इसके चार प्रमुख कवि हैं और उन्हें छायावाद के चार स्तंभ माना गया है। कौन-कौन से कवि हैं याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूछ लिया जाता है कि छायावाद के चार स्तंभों में कौन-कौन से कवि हैं या निम्न में से कौन सा कवि छायावाद के चार स्तंभों में नहीं है। तो जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा। याद रखिए, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा छायावाद के चार स्तंभों में माने जाते हैं। छायावाद के अन्य कवि हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी और नंद दुलारे वाजपेयी भी हैं। देखिए, जो रामचंद्र शुक्ल थे, खासकर याद रखिए रामचंद्र शुक्ल, पदुम लाल पुन्नालाल बख्शी, बाबू गुलाब राय, इन्होंने द्विवेदी युग में भी काव्य रचना की और छायावादी युग में भी, दोनों वादों में, मतलब छायावाद और द्विवेदी युग दोनों युगों में इन्होंने काव्य रचनाएं की हैं। अब पढ़ते हैं छायावाद के जो प्रमुख कवि हैं उनकी रचनाएं। सबसे पहले बारी आती है जयशंकर प्रसाद की, जन्म 1890, मृत्यु उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी। इनकी रचनाएं हैं झरना, आंसू, लहर, कामायनी, उर्वशी, वन मिलन, अयोध्या का उद्धार, कानन कुसुम और करुणालय। अगली बारी आती है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की, जन्म अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में, मृत्यु उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। रचनाएं हैं अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, बेला और नए पत्ते, सरोज स्मृति, आराधना। इनसे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न और पॉइंट हैं वो हम आपको इसके बाद बताएंगे। पहले सबकी रचनाएं और कवि इस काल के पढ़ लेते हैं। महादेवी वर्मा, जन्म 1907, मृत्यु उन्नीस सौ सतासी ईस्वी। निहार, रश्मि, निर्जा, सांध्य गीत और यामा, ये महादेवी वर्मा की रचनाएं हैं। सुमित्रानंदन पंत की रचनाएं कौन-कौन सी हैं? देखिए, जन्म 1900 में हुआ था और मृत्यु 1977 में। पंत की रचनाएं उच्छ्वास, ग्रंथि, लोकायतन, गुंजन, युगांत, पल्लव, वीणा, चिदम्बरा, कला और बूढ़ा चांद। इस काल के जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं, अब हम उनके बारे में पढ़ते हैं। देखिए, ये सभी महत्वपूर्ण तथ्य हैं, इनसे संबंधित प्रश्न कई बार आते हैं और ज़रूर कुछ न कुछ प्रश्न इनमें से आते हैं, दो तीन प्रश्न तो आते ही आते हैं। देखिए, कामायनी के तीन प्रमुख पात्र हैं, मनु, श्रद्धा और ईड़ा। और ये तीनों पात्र किसके प्रतीक हैं? मनु जो है वो मन का प्रतीक है, श्रद्धा हृदय का और ईड़ा बुद्धि का प्रतीक है। ये पूछ लिया जाता है कि श्रद्धा किस चीज़ का प्रतीक है, तो हृदय का। ईड़ा किसका प्रतीक है? बुद्धि का। मनु मन का। कामायनी में सर्ग पूछे जाते हैं कि कामायनी में कितने सर्ग हैं, तो कामायनी में सर्ग हैं पंद्रह। सुमित्रा नंदन पंत प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं। प्रश्न आता है कि प्रकृति के सुकुमार कवि किसे कहा जाता है, तो आपका उत्तर होगा सुमित्रा नंदन पंत। महादेवी वर्मा को आधुनिक मीरा कहा जाता है। याद रखिए, आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है? महादेवी वर्मा को। कामायनी प्रसाद की अंतिम कृति है, याद रखिए। झरना छायावादी युग का प्रथम काव्य संग्रह है। छायावादी युग का प्रथम काव्य संग्रह कौन सा है? झरना। और कानन कुसुम क्या है? खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह। खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह क्या है? कानन कुसुम। कंफ्यूज मत होना, क्योंकि छायावादी युग का प्रथम काव्य संग्रह झरना है और खड़ी बोली का प्रथम काव्य संग्रह कानन कुसुम है। जयशंकर प्रसाद कलाधर उपनाम से ब्रिज भाषा में काव्य रचना करते थे। याद रखिए, कलाधर उपनाम से जयशंकर प्रसाद रचना करते थे ब्रिज भाषा में। अब पढ़ते हैं छायावाद और प्रगतिवाद के बीच की जो कविताएं थी उन्हें क्या कहा जाता है? उत्तर छायावाद। और उत्तर उत्तर छायावादी काव्य के प्रमुख कवि कौन कौन से हैं, इन्हें किन भागों में बांटा गया, ये देखिए। जो उत्तर छायावादी काव्य है उसे दो वर्गों में बांटा गया, एक राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा, दूसरा प्रणयमूलक वैयक्तिक काव्य धारा। राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के जो कवि हैं वो हैं माखनलाल चतुर्वेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन, रामधारी सिंह दिनकर, सुभद्रा कुमारी चौहान, राम नरेश त्रिपाठी। प्रणयमूलक वैयक्तिक काव्यधारा के कवि कौन कौन हैं? हरिवंश राय बच्चन, रामेश्वर शुक्ल अंचल और नरेंद्र शर्मा। ये इनकी मुख्य रचनाएं हैं। बच्चन जी की रचनाएं कौन कौन सी हैं? मधुशाला, मधुबाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण। अंचल जी की रचनाएं मधुलिका, अपराजिता, वर्षांत के बादल, करील। नरेंद्र शर्मा जी की रचना शूल फूल, प्रभात फेरी, द्रौपदी, सुवर्णा, उत्तरजय, पलाश वन। माखनलाल चतुर्वेदी जो राष्ट्रीय काव्यधारा के कवि हैं, इनकी रचना हिम तरंगिनी, हिम किरीटनी, पुष्प की अभिलाषा, युग चरण। बालकृष्ण शर्मा नवीन की रचना है ए पलक, उर्मिला, रश्मि रेखा, हम विषपाई जन्म के। दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। अगले वीडियो में हम पढ़ेंगे छायावादोत्तर कविता, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और समकालीन कविता, नई कविता भी उनमें पढ़ेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर कीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। धन्यवाद।